हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप दिल्ली के अंदर OBC Cast Certificate के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई करके अपना OBC Cast Certificate बनवा सकते हैं। उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको ऑनलाइन OBC Cast Certificate के लिए अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद देखिए उसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी, साथ में कैसे आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, सब कुछ जानकारी ए टू जेड आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों साथ ही में अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों OBC certificate online apply करने के लिए आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ब्राउज़र में सर्च करना है आपको e-District Delhi. जैसे आप e-District Delhi सर्च करते हैं तो पहला लिंक जो आपका आता है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप e-District Delhi की मेन वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट का यूआरएल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है वीडियो के, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो दोस्तों ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे आ जाने के बाद आपको अपना OBC Cast Certificate apply करने के लिए सिटीजन कॉर्नर में जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है न्यू यूजर। अगर आप इस वेबसाइट पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपको न्यू यूजर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन आप अपनी वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड डॉक्यूमेंट देके आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप अब इस वीडियो को देख सकते हैं कि कैसे आपको ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो देखिए दोस्तों ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपके पास एक यूजर आईडी और पासवर्ड आता है, जिसको आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यूजर आईडी और पासवर्ड के ऑप्शन पर फिल करके आपको कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेना है। साथ ही अगर आपने ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर पहले रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड भूल गए हैं तो कैसे आपको यूजर आईडी पासवर्ड फॉरगेट करना है, उसके लिए आपको Forget User ID Password के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना यूजर आईडी पासवर्ड फॉरगेट कर लेना है। इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है कि कैसे आपको अपना यूजर आईडी पासवर्ड गेट करना है, उसका लिंक भी मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दे दिया है। आप उस वीडियो को देखकर अपना यूजर आईडी पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ, जो यहाँ पे मैं OBC certificate आपको ऑनलाइन अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ वो अबाउ एटीन प्लस ईयर के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। अगर आपको माइनर केस के लिए OBC Cast Certificate के लिए अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले पेरेंट्स की डिटेल से आपको इस वेबसाइट के अंदर रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड आएगा, उससे आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको माइनर प्रोफाइल को ऐड करना है। कैसे आपको माइनर प्रोफाइल के लिए रजिस्ट्रेशन करना है उसके लिए भी मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे आपको माइनर प्रोफाइल के लिए रजिस्ट्रेशन करना है और फिर कैसे आप उसके लिए डॉक्यूमेंट अप्लाई कर सकते हैं, जो भी आप OBC certificate apply करना चाहते हैं या फिर आप एससी एसटी या फिर DOMICILE या फिर Birth Certificate अप्लाई कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो को देख के माइनर केस के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अब देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे 18 प्लस के लिए OBC Cast Certificate apply करके दिखाने वाला हूँ ऑनलाइन। तो यहाँ पे मैं आ जाना है मुझको रजिस्टर यूजर लॉगिन के ऑप्शन में। यहाँ पे देखिए मुझे यूजर आईडी पासवर्ड और कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद देखिए यहाँ पे जो मेरे एप्लीकेंट है उनकी यहाँ पे प्रोफाइल शो होगी। अब देखिए आपको OBC Cast Certificate apply करने के लिए जाना है अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन में, इसमें जाना है आपको अप्लाई फॉर सर्विसेज के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब आपको जाना है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर, इसमें आपको सर्च करना है issuance of कास्ट OBC certificate, जो कि आपका लगभग थर्टी सिक्स के ऑप्शन पे नंबर पे आएगा, ये चेंज होते रहते हैं नंबर। तो यहाँ पे आपको issuance of OBC caste certificate को सर्च करना है। इसमें देखिए यहाँ पे टाइम पीरियड लगता है, फोर्टीन डेज में बन के रेडी हो जाता है। तो यहाँ पर थर्टी सिक्स नंबर पे आपको मिलेगा। इसके लिए अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपको बेसिक पर्सनल डिटेल्स होंगी एप्लीकेंट की। अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हो तो एडिट कर लीजिए, एडिट की डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक करके, अदरवाइज आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऐप पे आपको सर्विस रिलेटेड डिटेल यहाँ पे फिल करनी होगी, यानी आप जो OBC cast certificate यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं उसकी डिटेल यहाँ पे फिल करनी होगी। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन आता है अप्लाई फॉर विच स्टेट, यानी किस स्टेट के लिए आप यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे आप क्लिक करके आपको सेलेक्ट कर लेना है दिल्ली। तो यहाँ पे दिल्ली के अंदर अप्लाई करना है तो दिल्ली सेलेक्ट कर लेना है। सेकंड पॉइंट आता है वेदर अप्लाइंग फॉर सेंटर, अगर आपने पहले कभी सेंटर के अप्लाई किया है तो येस कीजिए, अदरवाइज नो कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं नो कर लेता हूँ। थर्ड पॉइंट आता है नेम ऑफ कास्ट। आपको यहाँ पर अपनी कास्ट सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी आपकी कास्ट है OBC cast certificate अंदर आप आती है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपनी ओबीसी कास्ट के अंदर यहाँ पे अपना नेम ऑफ कास्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। नेम ऑफ कास्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको फोर्थ पॉइंट के ए पॉइंट पे जाना है। इसमें आपसे पूछता है वेदर द एप्लीकेंट और his her family resident of Delhi since 1993। अगर आपकी फैमिली में कोई भी दिल्ली के अंदर आपका 1993 से पहले रहता है तो आपको येस करना है, अदरवाइज़ आपको नो करना है। अगर आप येस करते हैं तो इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट प्रूफ भी अपलोड करना होगा। अगर आप 1999 के बाद आप यहाँ पे माइग्रेट हुए हैं तो आपको नो रखना है। बी पॉइंट आता है whether the family migrate to Delhi after 1993। अगर 1993 के बाद दिल्ली में आपकी फैमिली रहने आई है तो आपको येस करना है, अदरवाइज़ आपको नो रखना है। तो अगर आपकी फैमिली उन्नीस सौ चौरानवे के बाद दिल्ली के अंदर शिफ्ट हुई है तो आपको यहाँ पे यस करना है। यस करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ ऑप्शन ओपन होंगे, जैसे कि आप जो शिफ्ट कहाँ से हुए हैं, तो आपकी जो फैमिली कहाँ से शिफ्ट हुई है, जो ओरिजिन कहाँ है उससे उनका वो स्टेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, यहाँ पे नेम ऑफ डिस्ट्रिक्ट ओरिजिन कहाँ है आपका, वो आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको यस के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको अपना स्टेट देना है और अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। अदरवाइज आपको नो करना है तो आप यहाँ पे नो कर सकते हैं। अब यहाँ पे सी पॉइंट आता है, अगर आपकी फैमिली में किसी का भी OBC cast certificate बना हुआ है तो आपको यहाँ पे येस करना है, अदरवाइज आपको यहाँ पे नो करके आपको नेक्स्ट स्टेप पे आपको चले जाना है। अगर आप यहाँ पे येस करते हैं तो येस करने के बाद आपको जो आपकी फैमिली मेम्बर जिसका भी OBC cast certificate बना हुआ है उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट होल्डर का नेम फिल करना है, जिसके नाम से वो सर्टिफिकेट बना हुआ है। इसके बाद देखिए सर्टिफिकेट का रिलेटिव से क्या रिलेशन है वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। साथ में एड्रेस फिल करना है, एड्रेस आपको यहाँ पे वही फिल करना है जो कि उसके OBC certificate के ऑप्शन में मेंशन है, वही आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करना है। इसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्टिफिकेट नंबर डालना है जो कि आपके OBC cast certificate के ऊपर मेंशन होगा, उसको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आपको इशू डेट डालना है, कब वो इशू हुआ था।
इसके बाद आपको इशूइंग अथॉरिटी एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना है और फिर इशूइंग ऑफिसर डेजिग्नेशन आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। तो यहाँ पे मैं आपको अब नो कर देता हूँ। नो करने के बाद आप देखिए आपको बाकी स्टेप में अगर आपकी जो एप्लीकेंट है उसकी फैमिली में या उस एप्लीकेंट की जो गवर्नमेंट जॉब है तो यहाँ पे आपको देखकर आपको यहाँ पे one by one step fill करने होंगे। अदरवाइज अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब नहीं है तो आपको सारे ऑप्शन जितने भी ऑप्शन आपके बनते हैं सबको आपको नो कर देना है। तो देखिए यहाँ पे मैं सारे ऑप्शन को नो कर दिया है। नो करने के बाद सिंपल कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए नेक्स्ट स्टेप पे आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट कौन कौन से अपलोड करने हैं यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं सबसे पहले आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है, उसके बाद रेजिडेंस प्रूफ अपलोड करना है, उसके बाद रेजिडेंस प्रूफ ऑफ आप नाइनटीन नाइन्टी थ्री ईयर्स में आप जो यहाँ पे रह रहे हैं वो आपको प्रूफ अपलोड करना है, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड करना है। तो चलिए मैं आपको वन बाई वन एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कैसे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है। इसके लिए आपको आइडेंटिटी प्रूफ के सामने अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको सिलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट में आप आधार कार्ड दे सकते हैं, गवर्नमेंट आईडी दे सकते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं आप। यहाँ पे आप राशन कार्ड दे सकते हैं, पैन कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं, स्कूल आईडी दे सकते हैं और वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एटीन प्लस के लिए यहाँ पे OBC cast certificate apply कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। आधार कार्ड सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपको सेलेक्ट करना है डिपार्टमेंट, जो कि आपका यू आई डी रही है। डॉक्यूमेंट नंबर में आपको आधार कार्ड नंबर दे देना है और फिर आपको यहाँ पे फाइल अपलोड करनी है आधार कार्ड की, जो कि आपका J P G P D F format होना चाहिए और मैक्सिमम साइज फाइल का हंड्रेड के बी होना चाहिए। इसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करनी है और फाइल को अपलोड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अभी डेमो दिखा रहा हूँ, तो मैं इसके बाद कैंसिल कर लेता हूँ। कैंसिल करने के बाद देखिए आपको रेजिडेंस प्रूफ अपलोड करना है। इसमें आपको अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट आके दे सकते हैं आप, आधार कार्ड दे सकते हैं, गवर्नमेंट आईडी दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं, गैस बिल दे सकते हैं, टेलीफोन बिल दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं, वाटर बिल दे सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आधार कार्ड के अंदर अगर आपका एड्रेस सही तरह से मेंशन है तो आप यहाँ पे आधार कार्ड का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर सेम तरीके से आपको आइडेंटिटी प्रूफ की तरह आपको आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे मेरा आधार कार्ड पहले से अपलोड है, तो मैं एग्जिट डॉक्यूमेंट में आपका आधार कार्ड यहाँ पे क्लिक करके तो यहाँ पे अपना आधार कार्ड अपलोड कर लेता हूँ। आधार कार्ड अपलोड करने के बाद देखिए रेजिडेंस प्रूफ यहाँ पे अपलोड हो चुका है। आप देखिए थर्ड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और जो कि है रेजिडेंस प्रूफ आपको फैमिली का, जो कि आपका नाइनटीन नाइन्टी थ्री से पहले आप दिल्ली के अंदर जो रह रहे हैं वो आपको यहाँ पर प्रूफ अपलोड करना है। इसके लिए देखिए आपको अपलोड का ऑप्शन क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिलेक्ट डॉक्यूमेंट करना है। डॉक्यूमेंट में आप देखो ऐसे दे सकते हैं, यहाँ पे दे सकते हैं आप दिल्ली के अंदर उन्नीस सौ तिरानवे से पहले कोई डॉक्यूमेंट आपका प्रूफ है तो ये दे सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं आप यहाँ पे, इलेक्ट्रिसिटी बिल है आपके पास उन्नीस सौ तिरानवे से पहले का, या पासपोर्ट है आपका बना हुआ कोई फैमिली में किसी का भी, या फिर वोटर आईडी कार्ड किसी का बना हुआ है उन्नीस सौ तिरानवे से पहले का, वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर आपके पास रेंट एग्रीमेंट है, यानी आप उन्नीस सौ तिरानवे से पहले आप दिल्ली के अंदर रह रहे हैं तो अगर रेंट पे रह रहे हैं तो उस पर रेंट एग्रीमेंट लगा सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैं ड्राइविंग लाइसेंस सेलेक्ट कर लेता हूँ। ड्राइविंग लाइसेंस आप फैमिली में किसी का भी दे सकते हैं। अगर आपकी फैमिली मेम्बर में आपको किसी का उन्नीस सौ पहले ड्राइविंग लाइसेंस बना हुआ है तो आप यहाँ पे उसको अपलोड कर सकते हैं। तो मैं ड्राइविंग लाइसेंस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डिपार्टमेंट अदर सेलेक्ट करना है।
डिपार्टमेंट नेम आपको डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू रखना है और डॉक्यूमेंट नंबर में आपको ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डाल देना है। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जेपीजी पीडीएफ फॉर्मेट में हंड्रेड के बी उसका मिनिमम साइज होना चाहिए। फाइल अपलोड करने के बाद आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करनी है और अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके फाइल को अपलोड कर लेना है। तो अभी मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ, तो इसलिए कैंसिल कर देता हूँ। कैंसिल करने के बाद देखिए आपको फोर्थ डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जो कि है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म। इसके लिए अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे जनरेट सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से आपका एक, एक पीडीएफ फाइल आप जनरेट होगी, इसका आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। देखिए इसमें आपकी टेम्प्रेरी एप्लीकेशन आईडी नंबर होगा, ये आपका डॉक्यूमेंट नंबर होता है। और इसमें देखिए आपको नीचे यहाँ पे बेनिफिशियरी सिग्नेचर करना है यहाँ पे, तो यहाँ पे एप्लीकेंट सिग्नेचर करना है। सिग्नेचर करने के बाद उस फाइल को आपको स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद आपको इसकी जो स्कैन फाइल बनानी है वो P D F J P G format बनानी है और उसका मिनिमम साइज हंड्रेड के बी होना चाहिए। इसके बाद आपको सेम डॉक्यूमेंट पे आना है। यहाँ पे देखिए सेलेक्ट डिपार्टमेंट करना है आपको, डिपार्टमेंट आपको अदर रखना है। अदर डिपार्टमेंट में आपका नेम सेल्फ रहेगा और डॉक्यूमेंट नंबर में आपको जो आपका एप्लीकेशन टेम्प्रेरी आईडी नंबर है वही आपको फिल करना है। इसके बाद फाइल सेलेक्ट करनी है। फाइल आपको P D F J P G format में सेलेक्ट करनी है। मिनिमम साइज का हंड्रेड के बी होना चाहिए। इसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करनी है और फाइल को अपलोड कर लेना है। तो इस तरीके से आपको सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। तो अब मैं वन बाई वन अपने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लिए हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टेप पे आपको यहाँ पे एप्लीकेंट का फोटो अपलोड करना है जिसके नाम का आप O B C सार कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको आपको फ़ोटो अपलोड कर लेना है। फ़ोटो का साइज आपको फिफ्टी के बी रखना है और जो फॉर्मेट रहेगा आपका जे पी जी फॉर्मेट रहेगा। तो फोटो अपलोड होने के बाद आपको अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फोटो को अपलोड कर लेना है। देखिए मेरे दोस्तों मेरा फोटो अपलोड हो चुका है। इसके बाद मुझे कंटिन्यू फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपनी एप्लीकेशन को वेरीफाई कर लेना है। अगर आपको कोई मिस्टेक हो चुकी है उसको एडिट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फाइनल सबमिट ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको ओके ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओके ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जिसको आपको ओटीपी के ऑप्शन पे फिल करके आपको यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप ओटीपी को फिल करके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे देखिए आपका जो यहाँ पे क्या होगा, आपका एक्नॉलेजमेंट स्लिप जनरेट हो जाएगी। इसका आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद देखिए आपको इस पर एक एड्रेस मेंशन होता है, कॉन्टैक्ट एड्रेस। इस एड्रेस पे आपको दो दिन बाद जाना है। दो दिन बाद आपने जितने डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं यहाँ पे उतने डॉक्यूमेंट की आपको ओरिजिनल कॉपी रखनी है अपने पास और हार्ड कॉपी रखनी है। साथ में सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म की आपको हार्ड कॉपी रखनी है। साथ में आपको जिसका एक्नॉलेजमेंट स्लिप का प्रिंट निकला है उसकी एक हार्ड कॉपी आपको लेके जानी है और इस एड्रेस पे लेके जाने के बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा देने हैं। डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद सात से दस दिन के बीच में आपका सर्टिफिकेट बन के रेडी हो जाएगा। उसको आप e-District की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। और इस सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड करना है उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना दी है, जिसका लिंक वीडियो का मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप उस वीडियो को देखकर अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप OBC cast certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलिए। Thank you.